Evolution of the atmosphere and hydrosphere, वायुमंडल व जलमंडल का विकास। वायुमंडल व जलमंडल का विकास को पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जलमंडल किसे कहते हैं और वायुमंडल किसे कहते हैं। वायुमंडल से हमारा अभिप्राय हमारे चारों ओर फैले हुए वायु के आवरण को वायुमंडल कहते हैं और जलमंडल जलमंडल से हमारा अभिप्राय पृथ्वी की सतह पर फैले हुए जल को जलमंडल कहते हैं। वायुमंडल की संरचना में नाइट्रोजन व ऑक्सीजन का अत्यधिक योगदान है। आज जो वायुमंडल है उसका विकास तीन अवस्थाओं में हुआ है। पहले जो वायुमंडल था उसमें हाइड्रोजन व हीलियम की अधिकता थी, यानी कि जो वायुमंडल था उसमें हाइड्रोजन और जो है हीलियम जो है गैस थी वो अधिक थी, परंतु सौर पवन के कारण ये पृथ्वी से दूर हो गया। सौर पवन के कारण हाइड्रोजन और हीलियम जो है पृथ्वी से दूर हो गया। ऐसा केवल पृथ्वी पर ही नहीं हुआ, अपितु सभी पार्थिविक ग्रहों में हुआ। परंतु हमें ये भी पता होना चाहिए कि सौर पवन किसे कहते हैं और पार्थिविक ग्रह किसे कहते हैं। पार्थिव ग्रह जो है बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल जो है हमारे पार्थिविक ग्रह हैं, क्योंकि ये सूर्य व क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित है। क्योंकि ये ग्रह पृथ्वी की ही भांति ही शैलों और धातुओं से बने हैं, इसलिए इसे इन्हें जो है पार्थिव ग्रह भी कहते हैं। इस तरह सौर पवन के प्रभाव के कारण आदिकाल या पहले का वायुमंडल समाप्त हो गया। ये वायुमंडल के विकास की पहली अवस्था थी। अब सौरमंडल सौर पवन किसे कहते हैं? सौर पवन से हमारा अभिप्राय ये है कि सूर्य से बाहर से आने वाली आवेशित कणों की बौछार को सौर पवन कहते हैं। फिर है अब इसमें दूसरी अवस्था। दूसरी अवस्था में पृथ्वी के ठंडा होने के बाद पृथ्वी के भीतर से बहुत सी गैसें और जलवाष्प जो है बाहर निकले। जब पृथ्वी ठंडी हो गई हुई तो उसमें से बहुत सारी गैसें और जलवाष्प क्या है बाहर निकले। इस प्रक्रिया को गैस उत्सर्जन कहते हैं। गैस उत्सर्जन से अभिप्राय ये है कि जब पृथ्वी के बाहर पृथ्वी के बाहर गैसें निकलती हैं तो उसको क्या कहा जाता है? गैस उत्सर्जन कहा जाता है। इसी से वायुमंडल का उद्भव हुआ। फिर इसमें है तीसरी तीसरी अवस्था जिसमें कि फिर अंत में वायुमंडल की संरचना को जैवमंडल के प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया ने इसको बदल दिया। वायुमंडल की संरचना को किसने बदल दिया? जैवमंडल की के द्वारा जो है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हुई। उसके कारण क्या हुआ कि वायुमंडल ऑक्सीजन से भर गया। ये इसकी क्या थी? तीसरी अवस्था थी। फिर लगातार ज्वालामुखी विस्फोट से वायुमंडल में जलवाष्प और गैसें बढ़ने लगी। भूमि के ठंडा होने के साथ साथ जलवाष्प का जो है संघनन आरंभ हो गया। हमें ये भी पता होना चाहिए कि संघनन किसे कहते हैं। पहले हमें ये पता होना चाहिए संघनन किसे कहते हैं। संघनन से हमारा अभिप्राय ये है, जिस क्रिया के द्वारा वायु में उपस्थित वाष्प द्रव में परिवर्तित होता है उसे संघनन कहते हैं। वर्षा भी एक जो है संघनन का रूप है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के वर्षा में के पानी में जो है घुलने से तापमान में क्या आई? गिरावट आई। किस कारण कि वायुमंडल में जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है अधिक हो गई या उसमें वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स हो गया, उससे क्या है वर्षा के पानी में घुलने से तापमान में क्या आ गई? गिरावट आई। इससे अत्यधिक वर्षा हुई। इससे वर्षा का जल जो है गड्ढों में इकट्ठा होने लगा। इससे महासागर बने। इस तरह जलमंडल का विकास हुआ। मैं Samita, government senior secondary school Tyara, district Kangra.